ये चीजें बहुत मेत्वपून्थी जब देवताओं को एक खास तरह से बनाया जाता था जब मैं कहता हूँ कि देवताओं को एक खास तरीके से बनाया जाता था देखे ये सब एक बड़ी खिचडी बन गया है ये एक बड़ी खिचडी बन गया है क्योंकि इस संस्कृति को जीवन की अभूतपूर्ण जटिलताओं को समझ कर बनाय गया था लेकिन वे साधन और संस्थाएं जिन्हें इसे एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक पहुँचाना था वे पिछले 1800 सालों में बाहरी हमलों वगरे की वज़े से बुरी तरह से बिखर गए वरना ये काफी प्रभावशाली विज्ञान है उन दिनों हर आदमी हर मंदर में नहीं जाता था कुछ मंदर थे जो सभी की भलाई के लिए थे वहां हर कोई जाता था लेकिन किसी खास वज़े के लिए लोग अपने कुल देवता के पास ही जाते थे यहां तक कि आज भी उनके अफशेश मिलते हैं लोग वहां जाते हैं लेकिन हो सकता है कि यह देवता अब वैग्यानिक समझ के आधार पर न बनाए गए हूँ तो कुल देवता क्यों बनाए गए? आज अगर कोई सौ साल पहले मरा था तो भी खुदाई करने पर अगर उनको एक छोटी सी हड़ी भी मिलती है तो वो उसे लबारटरी में ले जाकर डीने चेक करके और आपका डीने चेक करके बता सकते हैं कि यह आपके दादजी थे तो उन्होंने इसे समझा और इस जनेटिक लाइन को सकती से बनाए रखा और एक शक्ती के स्थरोत की स्थापना की इस विशेश डीने के लिए तो वो उपर बैटे किसी भगवान से ये सब नहीं कह रहे हैं वेबस ये रेजिस्टर करा रहे हैं कि ये मैं हूँ मैं इस वंच से हूँ ये मेरा गोत्र है, ये मेरा नक्षत्र है, ये मेरा कुल है मतलब मैं अपना डीने मटीरियल रेजिस्टर करा रहा हूँ ये मेरा DNA है, मेरी मदद कीजे, ये सबसे वैग्यानिक तरीका है, विज्ञान जो खराब हो गया, टेकनोलोजी सही तरीके से ट्रांसफर नहीं हुई, आज ये सब खिचडी बन गया है, इसलिए ये अब पहले जैसे काम नहीं करेगा, अगर उन्होंने जेनेटिक लाइन्स को बनाए रखा होता, तो वो उसी तरह से काम करता, लेकिन अभी आपको पडोस की लड़की से प्यार हो गया, वो कोई भी हो सकती है, आपकी पसंद उन चीजों को बनाए रखने से ज्यादा एहम हो गई है, मेरा मतलब समाज बदल गया है, तो उन चीजों का आप मतलब नहीं रहा, लेकिन जब चीजें सही तरह से बरकरार थी, तो इसका महत्तु था, ये जीवन की एक बहतरीन समझ थी, जेनिटिक्स की और उसके काम करने के तरीके की एक बहतरीन समझ